तो hello friends, welcome back to another video. तो दोस्तों आज है जनवरी इकतीस और आज मार्केट गैप डाउन ओपन हुई एंड गैप डाउन ओपन होने के बाद में थोड़ी मार्केट साइडवेज बुलिश जैसी अप साइड जाने लगी, जिसमें बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडल बनी एंड मुझे यहाँ पे कोई भी ट्रेड लेने का सेटअप नहीं बन रहा था। और हम यहाँ पे हमारा एक लेवल था, इंपॉर्टेंट लेवल इक्कीस छः सौ तेरह का। मार्केट ने वहाँ उस लेवल को टच किया एंड वापस नीचे आके फिर उसे स्ट्रांग बुलिश कैंडल से ब्रेकआउट किया। निफ्टी का चार्ट पैरेलल चैनल के हिसाब से चल रहा है और nifty fifty के साथ देखा जाए तो Bank nifty भी बुलिश है। अगर मार्केट हमारे इस इक्कीस छः सौ तेरह लेवल को रिटेस्ट करता है और साथ में ई एम ए का सपोर्ट लेता है, तब हम यहाँ पे अपनी कॉल की पोजीशन बनाएंगे। मार्केट ने यहाँ पे इक्कीस छः सौ तेरह पे एक हैमर कैंडल बनाई है एंड हम यहाँ पे हैमर कैंडल के हाई पे लगाएंगे अपना पोजीशन। एंड यहाँ पे जो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा वो दस से ग्यारह पॉइंट का रहेगा वो हमारा। एंड यहाँ पे हमने अपनी पोजीशन लगा दी है और देखते हैं मार्केट में आगे क्या होता है। मार्केट हमारा एस एल हिट करता है, हमें टारगेट देता है। देखा जाए तो टारगेट हिट ही होगा क्योंकि Bank nifty और निफ्टी दोनों ही बुलिश हैं। यहाँ पर हमारी पोजीशन में दस से दस से ग्यारह पॉइंट तक का प्रॉफिट हो, हो गया है। तो मैं यहाँ पे अपने स्टॉप लॉस को उठा के लगा दूंगा कॉस्ट टू कॉस्ट, ताकि अगर मार्केट रिवर्स भी आए तो मुझे यहाँ पे कॉस्ट टू कॉस्ट ही मैं एग्जिट कर जाऊँ ताकि मेरा लॉस ना हो। मार्केट इक्कीस छः सौ पचास के लेवल तक आ गए और यहाँ पे अच्छा स्पाइक आ रहा है, तो मैं यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक कर रहा हूँ क्योंकि ऊपर एक रेजिस्टेंस लेवल भी है, अगर वहाँ से मार्केट डाउन हुआ तो हमारा जो प्रीमियम है वो काफ़ी गिर जाता है। ओवरऑल आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हमारा पैंतालीस पॉइंट तक का टारगेट कंप्लीट की हुआ है एंड यहाँ पे निफ्टी ने हमारे उस रेजिस्टेंस लेवल को भी ब्रेकआउट दे दिया है। जैसा कि मैंने पहले वीडियो में बताया था कि nifty fifty एक पैरेलल चैनल की तरह चल रहा है। पैरेलल चैनल नहीं, वो राइजिंग वेज की तरीके से चल रहा है, सेम ही होते हैं दोनों, बस इसमें क्या होता है कि ये इधर थोड़ा ऊपर की साइड में पतला होता जाता है राइजिंग वेज चैनल है। एंड यहाँ पे अगर अब मैं अपना सेकेंड ट्रेड के लिए अगर प्लान बनाऊंगा, अगर ये हमारा यहाँ पे राइजिंग वेज चैनल है तो अगर राइजिंग वेज चैनल को ब्रेकआउट करेगा नीचे के लिए, अगर ब्रेकडाउन करेगा एंड साथ में ई एम ए को भी ब्रेकडाउन करेगा, तब हम यहाँ पे अपना एक पुट की पोजीशन बना सकते हैं। अदरवाइज नहीं तो आज के लिए बस इतना ही रखेंगे, क्योंकि हमने nifty fifty में फोर्टी से फोर्टी फाइव पॉइंट तक कैप्चर कर लिया है। और उधर देखा जाए तो bank nifty साइडवेज हो गई है। अगर यहाँ पे इन दोनों में एक साथ ब्रेकडाउन मिल रहा है तभी हम अपनी पोजीशन लगाएंगे, अदरवाइज कोई ट्रेड नहीं लेंगे, डन फॉर the day कर देंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो।